पटना के महावीर मंदिर पर अयोध्या के हनुमानगढ़ी पीठ ने दावा करते हुए इस बात को सिद्ध किया कि देश में लगे पहले लॉकडाउन के दौरान पूर्व आईपीएस अधिकारी किशोर कुणाल ने महावीर मंदिर पर जबरन कब्जा कर लिया था। ऐसे में अब महावीर मंदिर के महंत भगवान दास के शिष्य महेंद्र दास को हनुमानगढ़ी के पंचों की ओर से पूरे विधि विधान के साथ महेंद्र दास को महावीर मंदिर पटना का महंत घोषित किया गया।
समक्ष मैं गद्दी नसीम बाबा को दंडवत करके पूरे पंचांग को मैं धन्यवाद देता हूं कि मुझे इस लायक समझा और हमारी जो परंपरा वहाँ विलुप्त होने के कगार पर थी, पुनः इन्होंने बहाल किया। और मेरी ये जिम्मेवारी बनती है कि वहाँ पे हमारा जो रामानंद संप्रदाय का जो मूल वाक्य है, जात पात पूछे नहीं कोई, हरि को भये सो हरि को होई, इसको हम लोगों को पूरे क्रियान्वित करते हुए स्वामी श्री बालानंद जी के चरण कमलों पे चलते हुए, उनके दिखाए रास्ते पर चलते हुए हनुमान मंदिर की पूरी जो परंपरा है पुनः रामानंदीय संप्रदाय के अनुसार वो चलाया और जो जैसे भी सेवा जो चल रही है उस सेवा को पुनः बहाल किया।
इस वक्त हम ayodhya की सिद्धपीठ हनुमानगढ़ी में है और हमारे पास गद्दी नसीन महंत प्रेम दास जी महाराज हैं, जो आज उन्होंने पटना महावीर मंदिर के नए महंत को नियुक्त किया है, महेंद्र दास को। हम उनसे पूछते हैं इसकी क्या आवश्यकता पड़ी और क्यों जो है नया महंत बनाया गया। महाराज जी, किस तरीके से किया?
ऐसा है कि वहाँ का महंत तो वहाँ है ही है, मैंने रघुनाथ दास जी हैं, लेकिन उस मंदिर के पूर्ण रूप से देख रेख और उसका सरबराकार रूप में आप जो हैं महेंद्र दास जी महाराज, जो हमारे वहाँ के भूतपूर्व महंत बाबा भगवान दास जी के नाती चेला हैं, इनके देख रेख में यहाँ के जो पंच हैं, यहाँ के जो महंत हैं, ये सब लोग नियुक्ति किए हैं कि नहीं इनको वहाँ रखा जाए। और हनुमानगढ़ी से जो पुरानी परंपरा है जो पहले से ही चलती आ रही है, उसको कोई मैंने उल्लंघन न करे और उसका सुचारू रूप से चलाने के लिए इनको बनाया गया है। जबकि इससे पहले हमारे वहाँ प्रधान पुजारी बाबा सूर्यवंशी दास जी महाराज को मैंने यहाँ के महंत नित्य गोपाल दास जी जो वर्तमान में हैं, रामचंद्र परमहंस जी महाराज जो दिगंबर अखाड़े के थे, या जो अवैद्यनाथ जी गोरख पीठाधीश्वर के महंत हैं, ये लोग जो थे योगी जी के गुरु जी, ये सब लोगों ने मिलकर करके इनको वहाँ पर।
महाराज जी, आपने जो है गुजरात के पूर्व डीजीपी रहे किशोर कुणाल, जो वहाँ भी मंदिर में कुछ अपने को पद अधिकार बताते हैं, उनके ऊपर आपने यहाँ पे मुकदमा भी किया है। क्यों मुकदमा किया है, क्या आरोप है उन पर आप पर?
हमारा उनके ऊपर आरोप यह है कि एक सरकारी मैंने तौर पर रहते हुए और वहाँ का जो व्यवस्था है, जो हमारी बैरागीपना का व्यवस्था है, हमारे जो वहाँ के परंपरा है, उन सबको जो वो नष्ट कर करके उनको निजीकरण करना चाहते हैं, इसलिए उनको हमने हटाने के लिए कि वो हटाए जाए और वहाँ पर हमारे बाबा महेंद्र दास जी हैं, उसका देख रेख करें।
बाबा महेंद्र दास जी हैं जो महावीर के मंदिर के महंत बनाए गए हैं। बाबा जी, किस तरीके से आपको दायित्व मिला है?
जी, पूर्व परंपरा अनुसार जो वहाँ विगत 300 350 सालों से जो परंपराएं हमारे रामानंद संप्रदाय का वहाँ वैरागी संप्रदाय का चल रहा था, बीच में उन्होंने उसको अपना निजी संपत्ति बना करके और अपने मनमाना व्यवहार उन्होंने वहाँ किया। उसके ऊपर हमारे जो निर्वाणी अखाड़ा हनुमानगढ़ी स्थित गद्दी नसीन बाबा ने उसके ऊपर संज्ञान लेते हुए और उन्होंने उनको चेताया भी कि आप परंपरा अनुसार जो पूर्व के परंपरा अनुसार जैसा चल रहा था वैसा चलने दें, लेकिन उन्होंने बोला कि हम आप लोगों अखाड़े का इसका कोई लेना देना नहीं है। इस पर महाराज जी के द्वारा यहाँ अखाड़े के तरफ से सिविल जज ayodhya जी के यहाँ मुकदमा दर्ज किया गया है और उनके पूर्व परंपरा अनुसार मुझे वहाँ का गद्दी नसीन सरबराह नियुक्त किया गया है और मैं उस अनुरूप कार्य करूँगा।
तो ये है सिद्धपीठ हनुमानगढ़ी के गद्दी नसीन प्रेमदास जी महाराज जो बता रहे हैं कि महावीर मंदिर जो पटना है वहाँ ये हनुमानगढ़ी का ही वो मंदिर है और उस पर जो है गलत तरीके से जो है उस पर कब्जा करने की बात हो रही है और गलत जो है बयानबाजियां हो रही है, जिसके खिलाफ उन्होंने ayodhya के सिविल न्यायालय में मुकदमा भी दायर किया है और mahant mahendra das को पटना महावीर मंदिर का पंचों के सहयोग से उनको जो है चद्दर और टीका लगा करके उन्हें वहाँ का महंत बनाया गया है। महेंद्र त्रिपाठी, माई भारत, ayodhya.